दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं the BNY news. मैं विवेकानंद यादव, सत्य का प्रतीक the BNY news. Muzaffarpur बालिका गृह कांड में सरगना ब्रजेश ठाकुर सहित 18 लोगों को Saket court Delhi ने दोषी करार दिया। सीबीआई जांच हुई। सीबीआई जांच ने यह प्रमाणित किया कि बालिका गृह कांड में जो बच्चियां रहती थी उसे नशीली दवा दी जाती थी और उसके साथ यौन शोषण किया जाता था, बलात्कार किया जाता था, मारपीट किया जाता था, तरह-तरह की यातनाएं दी जाती थी। उसमें बहुत बड़ा रैकेट था जो पकड़ा गया। डेढ़ करोड़ रुपया सरकार ने अनुदान राशि ब्रजेश ठाकुर को इस बालिका गृह कांड चलाने के लिए दी थी। सरकार, नीतीश सरकार के कल्याण मंत्री मंजू वर्मा के पति चंद्रशेखर वर्मा की भी संलिप्तता शुरू शुरू में आई, जो जेल गए थे। कई ऐसे अफसर और मंत्री और पदाधिकारी इस मामले में संलिप्त हैं जिस पर भी अंकुश लगना जरूरी है। ऐसी बातें बिहार विपक्ष के नेता तेजस्वी प्रसाद यादव ने स्पष्ट रूप से कहा। उन्होंने कहा कि दिल्ली के जंतर मंतर तक जाकर धरना प्रदर्शन किया गया और हम सबों ने मिलकर बालिका गृह कांड में सीबीआई जांच की मांग करी थी और अब यह साबित हुआ कि नीतीश सरकार का संरक्षण प्राप्त था बालिका गृह कांड के अभियुक्तों को और सरकार के नाक के नीचे जघन्य अपराध किया जा रहा था, बच्चियों के साथ यौन शोषण और बलात्कार किया जा रहा था। जिस लड़की ने गवाही दी थी उस लड़की के साथ बस में दोबारा बलात्कार किया गया था। इस जघन्य अपराध को अंजाम देने वाले अपराधियों को सरकार की ओर से नीतीश सरकार का समर्थन प्राप्त था। नीतीश सरकार के कार्यकाल में इतनी बड़ी घिनौनी खेल खेली गई। एक ओर जहां बालिका पढ़ाओ बालिका बचाओ का नारा दिया जाता है, नारी को बचाने के नारे दिए जाते हैं, वहीं बालिका गृह कांड में रहने वाली असहाय बच्चियों के साथ रेप और बलात्कार और यौन शोषण धड़ल्ले से किया जाता था, जिसमें कर्मचारी, पदाधिकारी सहित राजनेता, बड़े-बड़े मूछ वाले, तोंद वाले, धोती वाले, कुर्ता वाले शामिल थे। उन सबों को भी हम सब ऊपरी कोर्ट तक जाकर सजा दिलाने का काम करेंगे। यह बालिका गृह कांड नीतीश सरकार के राज में सबसे बड़ा घिनौना कांड हुआ, जिसे कोर्ट ने साबित किया और सही पाया और सीबीआई जांच हुई। लेकिन जांच को भी प्रभावित करने के लिए नीतीश सरकार ने कोई कसर नहीं छोड़ा। काफी जद्दोजहद और आंदोलन और प्रदर्शन विपक्ष की ओर से की गई, हम सबों की ओर से की गई, तब जाकर सीबीआई जांच हुआ और यह मामला कोर्ट के देख रेख में जांच सहित सारे काम हुए, तब जाकर यह लोग महापापी लोग आज सलाखों के पीछे में हैं। दिल्ली ट्रांसफर किया गया यहाँ से मामला साकेत कोर्ट में। काफी कोर्ट की अहम भूमिका रही। कोर्ट के अहम भूमिका के कारण सीबीआई जांच के साथ साथ केस में यह उन्नीस महापापी दोषी पाए गए। तेजस्वी यादव ने हमला करते हुए नीतीश कुमार पर कहा कि नीतीश कुमार के शासन काल का सबसे घिनौना और सबसे दागदार यह घटना है। सुशासन बाबू कहे जाने वाले इस राज में इससे बड़ा जघन्य अपराध जो बालिकाओं के साथ बलात्कार, रेप, दवा देकर, नशीली दवा देकर रेप की जाती थी, इससे घिनौना घटना नीतीश के लिए दागदार कार्यकाल की सबसे बड़ी दास्तां कही जाएगी। इतिहास के पन्नों में लिखा जाएगा कि नीतीश कुमार के सुशासन के राज का दम्भ भरने वाले नीतीश कुमार के राज में इतनी बड़ी घिनौनी घटना घटी, जिसका उजागर होने के बाद आज उन्नीस लोग दोषी पाए गए और कोर्ट ने सजा सुनाने के बिंदु पर रखा है और आज वे सब दोषी हैं। यह नीतीश सरकार के अंदर की बात है, नीतीश सरकार के शासनकाल में हुआ, सरकार का संरक्षण प्राप्त था। अब जनता के सामने सारा मामला खुल चुका है, जनता जान चुकी है कि नीतीश के राज में बालिकाओं के साथ जघन्य अपराध हुआ। तो दोस्तों, तेजस्वी यादव ने यह भी कहा कि जो तोंद वाले, मोछ वाले, धोती वाले, कुर्ते वाले बचे हुए हैं उन्हें भी नहीं छोड़ा जाएगा, नहीं बख्शा जाएगा, सजा दिलाई जाएगी। तो दोस्तों, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाल बटन में घंटी दबाकर, और मेरे फेसबुक पेज पेज को भी लाइक कर सकते हैं। धन्यवाद।